प्यारे दोस्तों, माहरिश्वरी का नमस्कार भारत में एक महान सन्नारी हो गई जिसे साक्षात सेवा की मुर्दी गई जा सकती है उसका नाम था भामति बहुत कम लोग ये नाम को जानते हैं इस नाम को बहुत कम लोग जानते हैं भामति पहले की जमाने में छोटी उम्र में विवाह हो जाता था भामति का विवाह हुआ विद्या वाचस्पति के साथ विद्या वाजस्पति का नाम पे बहुत कम लोगों ने सुना है क्या आज रस कहां लोगों का और अध्यात्म में भारत के डिवाइन इतिहास में क्या क्या प्रेरे ये छिपी पड़ी है ये आपको पता चली इसलिए तो मैं बोल रही हूँ मेरा बोलनी का तात्पर ये वही एक है विद्या वाजस्पति की साथ भामति का विवा हुआ वो एक सांसारी का उपचारिक था केवल उपचारिक था करनी पड़ थे कभी बढू के कहने पर बढू के आग्या से रस रुची किसी विद्या में या किसी डिवाइन मिशन में जहादा हो तो पूर एक समाना था कि माता पिता का मन रखने के लिए इशादी कर लेते थे दोस्तों विद्या वाजस्पति का मन का spiritual literature जितना भी हमारा है भारत का अध्यात्मिक साहिते उस पर रिसर्च करना रिसर्च करने के लिए मर्मस परशेशे अप्यास करना पड़ता है और इसके लिए तल्लिनता चाहिए एकांद चाहिए एकांद चाहिए नर्व या नारी ऐसा महान कार्व करने वाले को जिवन साथ अगर समझदार नहीं मिलता है तो मिशन अधुरा छूट जाता है आत्मसंतोशुरा मिलता नहीं है और काफे लोगों के साथ ऐसा होता है वे लोग भाग्यवान है जो संसार में कि जिससे समझदार पात्र मिले है कि एक दूसरे का जो मिशन ही उसमें पुरा-पुरा सहयोग करे तो ऐसा ग्रियस्थाश्रम तो बन जाते है धन्यों ग्रियस्थाश्रम ऐसे ग्रियस्थाश्रम को धन्यवाद है ऐसे ग्रियस्थी को धन्यवाद है ऐसे नारी को धन्यवाद है, ऐसे पुरुष को धन्यवाद है, कि जो कोई विश्व कल्यान का काम हो रहा है जिसके द्वारा, ऐसे कारिय में एक दुसरों को बाधरूप न बने और यथा संभव सहयोग करते हैं। अजो, एसेंस है, साहर भाग जोगे, उसमें ही था, वो शब्द ब्रह्म का रस, उसके लिए इतना महतुपुर्ण बन गया कि संसार रस गौण था उसके लिए, होता है ना अपना अपना रस, तो संसार रस गौण था दोस्तों, शादी हो गई, भामती आ गई घर में। वाजस्पती, सामने भी नहीं देखते हैं, और जुपचाप, कागज और कलम, जो लिख रहे थे, उसके आसन पर बैट गए, विद्या वाजस्पती, कितने विश्यों पर रिसर्च कर रहे थे, काम कर रहे थे, टिका लिख रहे थे, ब्रह्म सुत्र, न्याई शास्त्र, मिमासा, व्याक्रन और वेदों की विवी थी शाठाएं, मासागर में डूपकी लगाने बैठे थे, कि उन सागरों में कितनी गहराई है, कोई साथ हर रहे काम नहीं था, शाठी कोई भी कर सकता है, बच्चे कोई भी पैदा कर सकता है, लेकिन विद्या वाजस्पती ने चुकाम किया, हर कोई नहीं कर सकता, करोडों में एकात बंद ये कारी कर सकता है, और ऐसे लोगों की वज़े से हमारे शास्त्र जीवंतरा है, हमारे इत्यास जीवंतरा है, हमारे वेदी जीवंतर है, और सरल बन गया, सरल बन गया समझने में, खैर, भामती समझ गई, वो छोटी से लड़ी लड़ी कितनी समध्दार हो गई, वो समझ ग मेरा अधिकार मांग। इससे बहतर है कि जितना हो सके उतना मिचुपचाप सहयोग में लग जाओं। विद्यवाजस्पति अपने कमरे में तली हैं। अपने शब्द ब्रह्म के साथ अपने शास्त्रों के साथ उसको समझने में उस पर लिखने में उसको सरल बनाने में। भामति चुपचाप जब अंधेरा होता था तब दिया कर देती थी ताकि विद्यवाजस्पति के कारी में लिखन कारी में बाता ना आए। सुन्दर रसुल बना कर अन्नम ब्रह्म शक्ति कहां से मिलेगी इसको ये सब कारी करने की तो भोजन बना के चुपचाप पता भी नहीं चले थाली कौन रख गया। और फिर स्थिती तो ऐसे आ गई कि धिरे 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 विद्यवाजस्पति इतने इन्मॉल हो गए अपने कारी में कि वो भूली गए कि मिले शादी भी हुई थी। इस तरह से जब कोई संसार भूल जाता है ना तो विश्व कल्यान का कारी कर सकता है। भूल गए धिरे धिरे और उसकी परपनी जितना बन पड़े उतना शांती से चुपचाप सहयोग कर रही थी। सहयोग करना ये बात है और अनुकुल होकर सहयोग करना ये बड़ी बात है और दूसरी बात है तो अनुकुल बन कर कोई विक्षेप नहों। कुकि एक किरली सत्य की कहीं से आ गई पकड़ में आ गई कोई बाद शास्त्र में सैसी किसका अर्थकटन सत्य बन जाए सत्य रूप बन जाए अगर कोई ऐसे क्षण में विक्षेप कर देता है तो वेदना क्या होती है उसका अनुभो में बहुत किया है। क्योंकि मुझे जो कुछ अध्यन, पठन, लिखन, चिंतन, वांचन, मनन करना था और ग्रंथ जितने भी लिखने थे। उसमें मुझे तो काम लेना था स्टाफ के पास से। स्टाफ एक चीज होती है और समरबित बंदा कोई होई दूसरी चीज होती है। तो विद्या वाचस्पति के लिए जो एक माहल और शांते बनाए रखी भामती ने। बहुत मुल्यवाने बहुत मुल्यवाने ऐसे करते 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 जीवन निकल गया। विद्या वाचस्पति अब रिद्ध हो गए। और भामती भी रिद्ध हो गए। जितना भी कारिय किया था, जितना भी लिखा था, उस ग्रंद को अब विद्या वाचस्पति सोच रहे थे, कि इस ग्रंद का नाम किया दो, नाम करण। बहुत बड़ी महिमा है नाम करण की प्रिव्यक्ति का हो, हमारे तो सोला संस्कार में नाम करण संस्कार आते हैं। यहां बात हो रहे हैं, कि आज जिवन जिसके पीछे अपनी सारी उर्जा लगा डाली, व्रिद्ध हो गए। कलम रोकनी की तैयारी में हैं, केवल इतना बाती था, कि इसका नाम किया दो, उस पर चिंतन चल रहा था, विद्यवाचस्पति का। और इतने में दी की जियोत, लोग, बुझनी चारी, धीमी हो गई है। क्योंकि भामती भी बुड़ी हो गई थी। तब इतना भृतक्तों में काम नहीं हो सकता, जितना जवानी में होता है, तो क्षणों की देर हो जाएगी अगर, और दिपक बुझ जाएगा, तो मेरे पती का जो यग्य है, यग्यान यग्य एक अधुरा रह जाएगा। चुपचाब आती है, और जैसे लोग को बढ़ाने के लिए बाती को समारती है जैसे, ऐसे परचाए ध्यान में आया, क्योंकि अब तो नाम करने करना था, चिंतन चल रहा था, द्रश्टी उपर थी, उसमें ध्यान नहीं था, क्रंद की और, तो तो परचाए ध्यान में आय और परचाए देखे, तो विद्यावाच अस्पति को हुआ कि मेरे घर में परचाए कहा से है, यह किसकी परचाए, ऐसे देखा, चाजर्मान वृत्ता, जिसके चेहरे पर एक रुशी की सेवा और एक ज्यान यग्यमें सहियों करने का पुरा-पुरा संतोश था, सामने खड है, विद्यावाच अस्पति पूछते हैं, आप कौन हैं? भामती को पहली बार मौका मिला आपने पती के साथ बोलने का, तब भामती कहती है, कि महराज, आज से साथ साल पहले आपके साथ मेरे शादी हुई थी, तब याद आया विद्यावाच अस्पति को, कि हाँ ऐसी भी कोई घटना, घटी है मेरे साथ, और अरचानक मन में अपने डाईतों को पती की रूप में अपने डाईतों को पुरा नगरने का, थोड़ा रंज भी हुआ, कि आरे, एक नारी ने जीवन निकाल दिया, मुझे पता तक नहीं चला, जो मेरा भोजन सभालती रही, जो मुर्याद दिया चलाती रही, मेरे वस्त्रत, जो चुपचाब रखते थी, थी, विद्यावाच अस्पति, कि आखो में आसु आ गया, हाँ, स्रीमती, मुझे मेरे ग्रंद का नाम मिल गया, बुले क्या नाम रखोंगे, आपका कारियो पुरा हुआ, बुले आप पुरण हो गया, और मुझे नाम मिल गया, बुले क्या नाम रखोंगे, इस तिका का नाम में रखता हूँ, भामती तिका, अमर हो गये उसकी पत्नी, पत्निक के नाम से पुरा साही है, विद्या वाचस्पती को लोग कम जानते हैं, लिकिन कुछ लोगों को मैंने देखा है, ऐसे जिग्या से लोग कहते हैं, मुझे एक बार भामती टिका पढ़नी है, तो बहुत भामती क्या है, ये ऐसी समर्भित, सेवामुर्थी, सन्नारी थ एक ऐसी समगरता से पते के कारियों में जीवन अरपन करने वारे नारी थी, जिसका नाम लेते हुए समगरत नारी समाज को गवरों लेना चाहिए, दोस्तो धन्यवाद अच्छा लगा है तो वीडियो शेर करना, लाइक करना, और ऐसे ही सत्संग के लिए सब्सक्रेब नमस्कार